वासलालेकुम एवरिवन विल्कम बैक टो मैं चानल तो यह है ना सहरी के बाद इतना अच्छा वी होता ना बाहर तो मैंने कैप्चर कर लिया एक्चुली व्लॉग मैंने स्टार्ट किया था चार बजे सिल्मन आफिस से आते आते मैंने कुछ सामान मंगए थे उनके पास से त आते मुझे बोल रहा था मैं मैं शूट को रहो मतलब कैमेरा के सामने जूस दीखा रहा था तो मैंने भी तोड़ा उसका शूट कर लिया और जैन के लिए मैंने कुछ वेजटेबल्स मंगाई थी तो सल्मा ने ना मैंने बूली थे थोड़े लेकर रहा हो तो बहुत रहते है ना वो भी मैं अलग से रख रही हूँ तो मुझे एजी हो जाएगा निकाल के फ्राइ करने के लिए तो अब यह मेरा पाटिशन करके हो गया है और इसके बाद ना मैंने फटा-फट रोटी बनाई और आज मैं बनाने वाली थी मेरे लिए साबुदाना वड़ा मेर इतना टेस्ट ही बनता है ना मतलब मैं खुद की तारिफ नहीं कर रही हूँ लेकिन बहुत यम्म्य बनते हैं और मैं अकेली खाती हूँ सलमा नहीं कहते तो यहां पे ना मैंने साबुदाना आलो लिया है ज्यादा कुछ नहीं डालती हूँ यूच्वली मतलब वो रसिपी में है लेकिन पीना पीनट्स के भी बहुत अच्छे बनते से मैंने उसमें करे लिए उस मिर्ची जीरा और नम्मक डाल दिया है बस और डालके मैंने उसको शेप दे के ले लिए जैनना सोफे पेस हो गया था तो मैंने उसको नीचे सुला दी और हुआ कया था ना मेरे पास से गिला कोबरा खतम हो गया था मतलब नर्यल थाने घर में और मैं भूल गई थी सिल्मान से मंगाने के लिए तो गेट के पास जो होम शॉप है ना होम डिलिवरी करते इमिजेट ली तो मैंने उनके पास नर्यल मंगाई सिल्मान बोलते तुझे कितना वो है ना खाने का कि तो भी लेकर आया दूद और नरियल अच्छल न साफु दनावड़ा चटने के बिन अच्छा ही ने लगता तो यहां पर न मैंने कुछ थोड़ा सा कोकुनेट लिया है उसमें एक ग्रीन चिली और एक लसन की कली और मैंने थोड़ा सा उसमें इमले डाल दिया खटा अपने ट बड़े खाते नहीं है तो मैंने उनके लिए दो कबाब निकाली और दो समोसे मतलब समोसे में भी खाऊंगी और अज मैं सलमन को बोल रहे थे आप फूट कट करेंगे क्या क्योंकि इतने दिन से माशाललो हो ही कर रहें लेकिन वह बहुत ठक गए थे तो मैंने बोला कोई ब असनी ज्यादा गर्मी हम लोगने मतलब देखी है ना यहां पर अलहम्दुरी लाला का शुकर है बहुत धंडा मौसम है तो यहां पर न मैंने डाल दिये साबुदाने वड़े एक साइड पर और आज देखो मैंने क्या किया ने ट्राइ किया समोसा मैंने फ्राइपन में ही अच्छे से फ्राइब करने की जर्वत नहीं पड़ी क्योंकि कम ही टाइम बचाता तो मैं कुछ ना कुछ ऐसे जुगाड करते रहती हो और साबुदाना वड़ा इतना कृस्पी बनाए ना मैं अभी आपको एफ्तारी के टाइम पर दिखा हो और समोसे भी मतलब अच्छे अच्छे से लेकिन बहुत अच्छे से फ्राइब हो गए और अभी हम कोल रहे है रोजा और अभी आप देखो साब दने वड़ी की आवाज देखा बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी बनेते मतलब रोजा होके भी बहुत मतलब नमक विमक सा प्रोपोशन अच्छा हुआ था और अभी मैं पी रही चाए और उसके बाद मैंने बुलिए अभी जो सामान लाए नहों जगे पर रख देते उन्हें तो पूरा वेस् कराभी लेकर आए इसके लिए मैं हमेशा साथ में जाती हूँ लेकिन अभी रमजाने मेरी मजबूरिये करके में गई ने कोतमीर तो मैंने पूरी फेकी दी और अभी मैं सब यह साफ करके क्लीन करके फ्रीज में रख रही हूँ और अभी न मैं बिस्तर डाल रही हूँ और अब भी देखो जयन है न मुझे मजह मतलब एक बर अंदेरा हो ग Jew तो मैंने शुट कर लिया और सारी स्पाइड़ मैं उसके न भी रहते मतलब हम लोग को जगाने रहते उतने वह लोग को लीकराता है अभी कुछ ने चार पांचे खिलों ने तो बिस्तर में लेकर या आता है तो अभी हो गई है नेक्स डे मतलब सहरी का टाइम और अभी मैंने क्या किया ना जो मेथी मैंने साफ करके रखी थी थी थोड़ी सी मतलब मैं अभी उसके ना पराठे बना रही हूँ मैं अभी इतनी खराबी हुई होती बहुत ज्यादा लेकर आए ना जेन को तो इतने में बनाने नहीं वाली और वैसे भी मैं उसको मेथी बना ती तो थोड़ा आलू डालती हूँ तो मैंने क्या किया नहीं हाँ पे मेथी ले लिए और जो अपन मेथी पराठे का जो बैटर बनाते ना वैस सब पतला हुआ तो ज्यादा आटा लगा के मुझे बेलना पड़ा और थोड़ा से चेंज ये सेरी के लिए का आइडिया हो सकती है अगर आप पोर हो गए रोज का खाके तो आप मेथी पराठे बना सकते मैंने बनाई थी और मैंने एंज्जोई की बहुत अच्छे बनेते ह जादा घी लगाया तो पूरा दुआ दुआ हो गया था सुबा साड़ी थीन बजे तो मैंने चिमनी ओन कर ली और अभी देखो मतले मैंने तीन पराठे बने दो बड़े एक छोटे और आजकल क्या हो गया ना मुझे बहुत ज्यादा मस्का पाओ काने का क्रेविंग हो रहा ढही रही थी और सलमान के लिए ग्रेवि और रोटी बना ही थी मैंने और ओर इसा दा मेरा सेहरी का रूटीन इफतार्टू सेहरी आई होप आपने एंज्वाई किया होगा तो जल्दी मिलते नए वीडियो में तब तक के लिए लिए लावीस टar क tow API